Good morning dear students, आप सभी का फिर एक बार स्वागत है मेरे साथ आज के इस लेसन नंबर 10 में। बेसिक्स ऑफ म्यूजिक की ये सीरीज चल रही है हमारी। तो चलिए बात करते हैं आज के टॉपिक पे, और आज का टॉपिक है श्रुति। डियर स्टूडेंट्स, पिछले लेसन में मैंने आपसे बात की थी नाद के बारे में, और आज नाद से एक स्टेप हम आगे जाएंगे, श्रुति पे बात करेंगे। तो संगीत के काम में आने वाली वो ध्वनि या आवाज या नाद कह लीजिए, तो संगीत के काम में आने वाली वो ध्वनि जो एक दूसरे से अलग हो और स्पष्ट कानों के द्वारा पहचानी जा सके, सुनी जा सके, उसी ध्वनि को कहा जाएगा श्रुति। मैं फिर एक बार कहता हूं, संगीत के काम में आने वाली वो ध्वनि अथवा नाद जो एक दूसरे से अलग पहचानी जा सके और जो स्पष्ट कानों को सुनाई दे, उसी ध्वनि को श्रुति कहा जाता है। और ऐसी श्रुतियां एक सप्तक में कुल कितनी होती हैं? सप्तक का मतलब होता है सात स्वरों का एक जो ग्रुप होता है, उसमें 22 श्रुतियां विद्यमान होती हैं। 22 श्रुतियों से स्वर बनते हैं। इस टॉपिक पे हम नेक्स्ट लेसन में बात करेंगे डिटेल में, पर आज के दिन के लिए आप ये समझ लीजिए कि एक सप्तक में 22 श्रुतियां होती हैं और उन श्रुतियों के क्या नाम होते हैं वो आपको बता देता हूं। तीव्रा, कुमुद्वती, मंदा, छंदोवती, दयावती, रंजनी, रतिका, रौद्री, क्रोधा, वज्रिका, प्रसारिणी, प्रीति, मार्जनी, क्षिति, रक्ता, संदीपनी, आलापिनी, मदंती, रोहिणी, रम्या, उग्रा और क्षोभिणी। ये 22 श्रुतियां हमारे संगीत में काम आती हैं, जिनको हम स्वरों के अंदर फिक्स करते हैं और इन श्रुतियों को मिलाकर के ही स्वर बनता है। तो सबसे पहले हमने क्या सीखा था? नाद। नाद यानी म्यूजिकल साउंड, म्यूजिक के काम में आने वाली ध्वनि। तो नाद से क्या आया? श्रुति। श्रुति से क्या आता है? स्वर। स्वर से क्या आएगा? सप्तक। तो इसी क्रम में हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे डियर स्टूडेंट्स। तो आज हमने समझा श्रुति के बारे में। आई होप आपको आज का लेसन समझ में आया होगा। आप इस लेसन को यदि पढ़ना चाहते हैं लिखित रूप में तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मैंने आपको एक लिंक दिया है जिसमें मैंने आपको मेरी लिखी हुई बुक्स के बारे में बताया हुआ है। आप चाहें तो अमेजॉन से उन बुक्स को परचेज कर सकते हैं या डायरेक्टली मुझसे भी आप उनको खरीद सकते हैं। तो उन बुक्स में मैंने ये सारी चीज़ें बहुत ही डिटेल में लिखी हुई हैं, सारा डिफरेंस मैंने वहाँ पे बताया हुआ है, कितने स्वर हैं, कितनी श्रुतियाँ हैं, ये सब बातें वहाँ पे थ्योरी में प्रैक्टिकली जो आपको समझा रहा हूँ, थ्योरेटिकली मैंने वहाँ पे दिया हुआ है। तो आई होप आपको वहाँ से ये हेल्प मिल जाएगी। तो आज का लेसन समाप्त करता हूँ डियर स्टूडेंट्स, अब आपसे विदा लेता हूँ, मिलता हूँ कल आपसे लेसन नंबर 11 में। तब तक के लिए देखते रहिए आज का ये lesson. Bye bye and have a musical day.